जय हिंद दोस्तों, टोला सेवक शिक्षक भर्ती जो है निकल चुका है और इसका नोटिफिकेशन भी आ चुका है। तो ये जो आवेदन होगा वो ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन होगा, इसमें कौन सा डेट को कौन सा यानी क्या होगा, इन सभी चीज़ों के बारे में आज हम इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल से बताएंगे। तो वीडियो पूरा लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं और आपको कुछ नोटिफिकेशन है उसको बात बताते हैं कि क्या है नोटिफिकेशन में। देखिए विषय जो है इसमें दलित, अल्पसंख्यक, अति पिछड़ा वर्ग के जो है वो आपको डिस्ट्रिक्ट लेवल पर इसका जो है वैकेंसी निकला हुआ है, उसी के बारे में ये नोटिफिकेशन है। और इसमें देख सकते हैं टोला सेव, सेवक शिक्षक या तालीमी मरकज भी इस पद को कहा जाता है, यहाँ देख सकते हैं। और नीचे आइएगा तो आपको इसमें कुछ निर्देश दिए गए हैं और ये जो मार्गदर्शिका है 2018 से जो उपलब्ध कराए गए हैं और विभागीय जो है पंद्रह पाँच सात दो हज़ार उन्नीस के द्वारा आपको विस्तृत, यानी ये 2018 में भी इसका जो वैकेंसी निकला था और अब जाकर 2023 में भी पुनः निकला हुआ है। यहाँ देख सकते हैं कि नीचे आप कीजिएगा तो यहाँ डिटेल्स जो है पूरा डिस्ट्रिक्ट वाइज दिया गया है कि कौन सा डिस्ट्रिक्ट में कितना जो है शिक्षक का भर्ती जो है लेना है। तो आप जो है अपने ज़िला वाइज देख सकते हैं। और ये, ये जो जॉब है वो आपको नियोजन पर होता है, यानी आपका अस्थायी जॉब नहीं है, ये जब चाहे तब जो है आपको निकाल सकता है। अनुबंध के आधार पर ये जो है जॉब दिया जाता है, जैसा कि देख सकते हैं नियोजन के आधार पर, यानी ये कोई अस्थायी जॉब आपका नहीं है। ठीक है, नीचे और स्क्रॉल कीजिएगा तो आपको जो है यहाँ वैकेंसी डिस्ट्रिक्ट वाइज देखने को मिल जाएगा कि कौन सा डिस्ट्रिक्ट में कितना पद जो है आपको खाली है और कितने जो है शिक्षक अभी कार्यरत हैं, कितने जो है अभी हट गए हैं, इन सभी चीज़ों के जो सूची है इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ देख सकते हैं कि आपको पटना में जैसे जो है निर्धारित लक्ष्य जो है टीचर का वो 736 है, जिसमें से अभी कार्य कितने शिक्षक कर रहे हैं तो 660 जो है यहाँ कर रहे हैं और कितने लोग जो है अभी तक हटाए जा चुके हैं, यानी इसमें जो है आपको पूरा एक एक डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगा। जैसा कि देख रहे हैं पटना में 700 निर्धारित लक्ष्य जो है 736 है और इसमें जो है कार्यरत शिक्षकों की शिक्षा सेवकों की संख्या जो है 660 है और हटाए गए सामान्य जाति के शिक्षा सेवक तालीमी मरकज की संख्या यहाँ जो है अभी तक जीरो हटाए गए हैं, यानी एक भी नहीं हटे हैं। ऐसे मामले में जो अभी तक लंबित है यानी उनका जो है हो गया है लेकिन अभी सिलेक्शन नहीं हुआ है, बारह पोस्ट हैं। और रिक्त पदों की संख्या जो है यहाँ आप देख सकते हैं कि रिक्त पदों की संख्या जिस तत्काल चयन करना है चौंसठ है। ठीक है, निर्धारित लक्ष्य जो है 343 है कार्यरत शिक्षा सेवक, यानी तालीमी मरकज केंद्र और यह है उत्थान केंद्र, दो भाग में इसे जो है आपको डिवाइड किया हुआ है। तो यहाँ जो है तीन सौ तैंतालीस में दो सौ चौरासी जो है कार्यरत हैं और यहाँ जो हटाए गए हैं तेरह है। और जो है ऐसे अभ्यर्थी जिन्हें मामले में चयन मुक्ति संबंध में जो है न्यायालय में है अभी जीरो है और छियालीस पद पे यहाँ वैकेंसी है। इसी तरह प्रत्येक जिला का आप देख सकते हैं, आप जिस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं उस डिस्ट्रिक्ट का आप जो है अपना डिटेल्स देख सकते हैं और आवेदन कर सकते हैं। तो आवेदन जो है वो कैसे होगा इसके बारे में भी हम आगे इस वीडियो में बताएंगे। तो चलिए देखिए, यहाँ जो है प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट का आप देख रहे हैं कि दिया गया है और टोटल पद जो है इस बार चौदह सौ पैंसठ है और इधर जो है तालीमी मरकज में ग्यारह सौ तेरह यानी पच्चीस सौ समथिंग जो है आपका टोटल वैकेंसी है। तो बहुत बड़ी वैकेंसी है, आप देख सकते हैं। और इसे देखिए वर्क कैलेंडर, इसमें किस डेट को क्या होना है ये सभी चीज़ें यहाँ देख सकते हैं कि पाँच अगस्त 2023 दिया गया है। महादलित एवं अल्पसंख्यक अति पिछड़ा वर्ग आबादी बाहुल्य टोले की प्रखंड वार्ड सूची के आधार पर चयन हेतु टोला एवं कोटि का निर्धारण यहाँ देख सकते हैं कि पाँच अगस्त को है। उसके बाद दिया गया है समिति का गठन होगा आपको चौदह अगस्त 2023 तक। देखिए संबंधित वार्ड के निर्वाचित वार्ड सदस्य की अध्यक्षता में नियोजन की तो समिति का गठन होगा चौदह अगस्त तक। और इसका जिम्मेवारी किनको है, प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी को, यानी उन्हीं के देखरेख में जो है ये जो गठन होगा। उसके बाद जो है चार सितंबर 2023 तक जो है इसका आवेदन लेना है। नियोजन में जो है प्रत्येक जो ब्लॉक है उनके वेबसाइट पे जो सार्वजनिक स्थानों पर सूचना दिया जाएगा वो उन्नीस अगस्त तक है। और यहाँ देखिए समिति के सदस्य संयोजक विद्यालय के प्रधानाध्यापक नियोजन हेतु आवेदन प्राप्त करना, जो आवेदन प्राप्त होगा वो आपको जो है ऑफलाइन होगा, यहाँ देख सकते हैं। और आप आवेदन कीजिएगा, आवेदन कीजिएगा तो आपको एक प्राप्ति रसीद भी इसमें मिलेगा। देखिए यहाँ दिया गया है प्राप्ति रसीद देना है। पंजी के पृष्ठकन का सत्यापन प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा किया जाएगा, यानी आपका प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा ही किया जाएगा। और यहाँ जो है आपको मार्कशीट, यानी जो भी आपका मैट्रिक में मार्कशीट है उसी के बेस पे आपका जो है मेरिट बनेगा। देखिए अंक मेधा की गणना कर वेबसाइट या प्रखंड के सार्वजनिक स्थलों पर प्रकाशित किया जाएगा, यानी इसका रिजल्ट भी जो है ऑफलाइन ही आएगा। अगर मेधा सूची में आपको आपत्ति दर्ज करना है तो उसके लिए भी समय दिया गया है सोलह सितंबर 2023 तक। आप इसके लिए भी जो है अपना वहाँ आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। और अंतिम मेधा सूची जो है तेईस सितंबर 2023 तक आ जाएगा, ठीक है। और मेधा सूची का जो कार्यक्रम है आपका पंद्रह दिनों के अंदर अनुमोदित कर जो है कर दिया जाएगा। तो इस तरह से आप जो है टोला सेवक का फॉर्म जो है भर सकते हैं। और अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं एक नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।